So guys, the 5 ways to making money on Facebook बहुत सारे लोग फिर से Facebook से earning करना इस्टार्ट करते हैं, मैं देखा हूँ, काफी अच्छी earning हो रही है इसलिए ये वीडियो में आप लोग ये बना रहा होगा आप Facebook पे earning करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए दे दो एक thumbs up क्योंकि आपका एक like मुझे बहुत दा मोटिवेट करता है और नए महमान हो तो चैनल को subscribe के वाल का icon ज़रूर प्रेस करो, let's go So guys, the first way to earn from Facebook, पहला तरीका, right, monetization आपको पता है कि Facebook ने launch किया हाल ही में monetization plan अगर आप इसको सही से काम करते हो अपने pages पे, daily post schedule करते हो और daily नहने videos का implementation करते हो, right, अगर आपके खुद की video नहीं है आप दूसरों की video का edit करके डाल सकते हो, right, clips डाल सकते हो, अलग-लग चीज़े डाल सकते हो, लोग इससे काफ़ी अच्छाआ सा पैसा earn करें अगर एक video भी आपकी viral होती है, तो आप उससे 12,000-13,000 dollar easy earn कर सकते हो तो आप थोड़ा इसमें दिमाग लगाओ कि आप जो पुरानी TikTok की videos हैं या viral videos हैं on Facebook, उसको edit करके डालो, याद रखना, edit यहाँ पर factor है, जब तक आप उसको edit नहीं करोगे, अगर जिट्टो डालोगे तो copyright आजएगा, अगर आप edit करके डालोगे, तो आप इससे earning कर सकते हो, और अगर आपकी वीडियो वाइरल होती ही, तो आप काफे चछासा पै है, अगर आपका खुद का group है, या page है, तो आप वहाँ पर अपने website पे traffic drive करकर earning कर सकते हो, और instant article में जो ads आते हो, उनके through, बट अगर आपके पास pages नहीं है, groups नहीं है, तो मैं आपको guarantee दे रहा हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जिनके groups और pages हैं, जिनको नहीं पता monetization कै कैसे की जाती है, कैसे earning की जाती है, आप उनसे collab कर लो, आप उनको DMs करो, जाके inbox करो, उनसे contact करो, बोलो कि भाई, हम लोग earning करेंगे, आप इतना लेना, आप इतना लेना, बहुत सारे ऐसे fan pages है, heroes के, heroines के and funny pages, जिनको नहीं पता हो, वो just time pass कर रहे हैं, बच्चे हैं या सिर्फ ट्राफिक ड्राइब करके अपने website पर earn कर रहा है, उसके पास एक group है, उसके थुरू वो drive कर रहा है, और एक page भी यह समय, तो उननों सिर्फ एक group और एक pages से 1000-2000 ड्राइब कर रहे हैं, तो इसमें क्या बुरा है, easy है, तो अगर आपके पास भी ग्रूप है, एक page है, तो आप भी ट्राफिक ड्राइब करके काफी ग्रूप कर सकते हो, next, अब गैस, अगर आप बहुत अच्छा कुछ करना चाहते हो, बहुत बढ़ा कुछ करना चाहते हो, यह तीसरा तरीका है, facebook ads, आप facebook ads के बारे में study करो, facebook ads कैसी होती है, कैसे काम करती है, right, आप लोगों को as a freelancer, सिर्फ facebook ads की बात कर रहा हूँ, facebook ads की service दे सकते हो, बहुत सारे ऐसे businesses हैं, लोग हैं, जिनको facebook ads का F भी नहीं पता, अगर आप थोड़ा सा सीख जाते हो, उनको easily approach करते हो, कि sir, मैं आपके लिए इतने दिन, इतने दिन free करूँना, अगर आपको कुछ benefit होता है, तो आप मुझे pay करें, ऐसे कर करके, आप काफी अच्छा खासा पैसा gain कर सकते हो, believe me, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनको मैं जानता हूँ, जो सिर्फ facebook ads करकर के, लाखो रुपय महीने के कमार हैं, आप जाके खुद सर्च करो google में, कि facebook ads की freelancing करके, लोग कितना पैसान करें, तो facebook ads जो है, वो काफी जादा easy चीज़ है, आप YouTube में सर्च करकर के सीख सकते हो, और also जो मेरा course है, 777-umpire.in, जिसकी link आप पो नीचे मिल जाएगो, उसमें मैं free ebook भी दे रहा हूँ, facebook ads, right, तो course को जाके आप चेक जरूर करो, most affordable course है on internet now, तो आप जाके चेक जरूर करो, और Instagram पे म आपको और भी update दूम है, facebook ads के बारे में, क्योंकि facebook ads का एक छोटा सा series, video series मैंने start किया Instagram पे, next, facebook shop, facebook shop का अभी एक नया feature launch हुआ है, जिसकी video मैंने एक दिन पहले बनाई थी, आप जाके चेक कर सकते हो, recently मैंने बनाई थी, तो वो video जाके आप जरूर चेक करो, वहां मैंने बत affiliate कर सकते हो, खुद का product sell कर सकते हो, यह चौथा most effective तरीका है, क्योंकि facebook shop सिर्फ इसी लिए release किया गया है, इसी लिए facebook के through लाया गया है, क्योंकि facebook उसको promote करता है, जैसे कि facebook marketplace को promote करता है, आपको पता है facebook shop में जो चीज़ आप add करते हो, वो कभी-कभी marketplace में भी show होती है, जो marketplace का option आता है ना facebook में उसमें, तो यह दोनों चीज़ को facebook push कर रहा है, तो कहीं ना कहीं facebook चाहता है कि लोग shop बनाएं और चीज़ों को drive करें, sell करें वहाँ पर, so guys facebook shop को आप अपने भी pages में add कर सकते हो, और लोगों के pages में भी add कर वा सकते हो, जिन लोगों को इसके बारे में न आपको धूनना है, search करना है, dm करना है और यह information उन तक पहुँचानी है, last in the list and most effective, guys last में है social media manager, अब social media manager क्या चीज़ है, social media manager मतलब कि किसी भी बंदे का facebook profile को समझालना, समझना कि उसको क्या चीज़े, कैसा content चीज़े, कैसी service चीज़े, right, अब social media manager जब मैं बोल गया हो, मत अब लग कि उसके हर कुछ, उसके messages, comment, like, उसके post कैसे बनेगे, यह सारी चीज़े आ जाते है social media managing में, social media managing में अभी एक बड़ी चीज़े है, जिसको बोलते है messenger, messenger भी guys एक अलग topic है, अगर आप social media marketing सीख रहे हो, managing सीख रहे हो, तो आप make sure कि messenger marketing पे ध्यान दो, यह दो messenger एक अलग ही, बहुत बड़ा गीम हो चुका है messenger marketing, तो अगर आप यह चीज़ सीख जाते हो, तो लोग ready बैठ हैं आपके लिए, लाख लख रुपए पे करने के लिए, सिस्फ यह चीज़ करने के लिए, वहाँ से वो revenue generate करते हैं, वो product को sell करते हैं, वो अपनी एक list बनाते ह पूरे wires की जो बनती है, manager, social media manager के proof, और जादा तर इसका use होता है messenger में, तो यह बहुत बड़ी चीज़ है, आप तो इसके बारे में search करो, और क्या चाहते हो कि आप मैं इस पर detailed video बनाओ, तो let me know in the comment, और अगर यह वीडियो अच्छी है कि तो इस वीडियो को कर दो like, और अगर अगर, अगर, और यह बहुत हो इसके जानाओ, जड़ा प्लर अगरग कर डिम्त, यह वीडियो को का ज़ए से सवार्ट बशनाओ, प्ल्राइब नह ज़ए, इसके बारता है ज़ए से दोशना अगर को कर दो आख यह ज़ए.